हेलो दोस्तों, Stock Market Paradise में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के दिन हम सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी के दिन जहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ था उस टाइम पे किस तरीके से क्लोजिंग हमें देखने को मिली और आज के दिन किस तरीके से हमें ओपनिंग देखने को मिल सकती है। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी की हम बात कर रहे हैं तो आज के दिन हम हमें मार्केट किस तरीके से ओपन होता हुआ देखने को मिलेगा सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। ग्लोबल मार्केट की भी हम बात करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्रैशिंग चल रही है, पूरे ग्लोबल मार्केट में बहुत ज़्यादा वर्स्ट सिचुएशन यहाँ पे चल रही है। तो किस तरीके से हमें जो मार्केट है देखने को मिलता है ग्लोबली और किस तरीके से हमें इंडियन स्टॉक मार्केट में हलचल देखने को मिल सकती है। चलिए देखते हैं, सब कुछ डिटेल में बात करते हैं। अगर बात करें ग्लोबल मार्केट की तो यहाँ पे आप देखोगे बहुत ही ज़्यादा रेड कलर में देखने को मिल रहे हैं सारे मार्केट। अगर यूएस स्टॉक मार्केट की बात करें तो ये तो तीन सौ पचासी पॉइंट नीचे जा चुका है, यानी कि पौने तीन परसेंट का यहाँ पे डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिला है। तो नैस्डैक में बहुत ज़्यादा यहाँ पे डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिला है। यहाँ पे यूरोप मार्केट की बात करें तो ये भी ओवरऑल माइनस में ही देखने को मिले हैं, एक परसेंट से ऊपर ही है, ये तो दो परसेंट पहुँच चुका है डी ए एक्स। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे रेड कलर में आपको मार्केट देखने को मिल रहा है। एशियन स्टॉक मार्केट की भी बात करें तो दो से तीन अगर स्टॉक मार्केट छोड़ दें उसके बाद आप जो सारे देखोगे माइनस में, हालांकि इनमें बड़े नंबर नहीं है। बड़े नंबर जो आपको देखने को मिलेंगे ये आपको निक्केई में देखने को मिलेंगे, एस जी एक्स में देखने को मिलेगा और मिलेगा ताइवान वेटेड में। बाकी जो स्टॉक मार्केट है उनमें आपको जो नंबर्स हैं नॉर्मली देखने को मिल रहे हैं। तो क्या आपको यहाँ पे देखने को मिली सिचुएशन ग्लोबल मार्केट में? तो आपने नेटफ्लिक्स आप यूज ज़रूर करते होगे, बिंज वॉच करते होगे आप नेटफ्लिक्स को। तो इसके शेयर के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये जो स्टॉक मार्केट की वर्स्ट वीक में आप देख रहे हो जो नेटफ्लिक्स है ये twenty two percent, twenty two percent इसमें डाउन साइड मूवमेंट आपको देखने को मिला। बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे डाउन साइड मूवमेंट ये कर चुका है। क्यों? क्योंकि जो आप देखोगे स्ट्रीमिंग ये ग्रुप आपको देखने को मिल रहा है और इसके जो सीईओ हैं उन्होंने यहाँ पे कहा है कि जो नेटफ्लिक्स है ये स्लोली ग्रोथ कर रहा है और इंडियन स्टॉक, इंडियन जो मार्केट है यहाँ पे लोग पे नहीं करते हैं नेटफ्लिक्स को। हालांकि पूरा इम्पैक्ट यहाँ पे इंडियन पॉपुलेशन का ही नहीं है। यूएस स्टॉक मार्केट का नेटफ्लिक्स की जो हिट है ये वहाँ के मार्केट के हिसाब से भी है, तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे स्लो सब्सटेंशियली ग्रोथ देखने को मिली, उसकी वजह से ट्वेंटी टू परसेंट आपको ये डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिला नेटफ्लिक्स में। और भी बहुत सारे स्टॉक हैं लेकिन सबसे वर्स्ट हिट नेटफ्लिक्स को देखने को मिली। अब बात करेंगे इंडियन स्टॉक मार्केट की, किस तरीके से हमें आज के दिन मार्केट देखने को मिलेगा, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी के दिन किस तरीके से मार्केट हमें देखने को मिलने वाला है। सेंसेक्स की अगर बात करें उनचा उनसठ हज़ार पाँच एक सौ बावन पॉइंट पे ये अभी आपको फ़िलहाल में देखने को मिल रहा है। लास्ट डे यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी के दिन चार सौ सत्ताईस पॉइंट का इसमें डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिला, जो कि पॉइंट सेवन टू परसेंट आपको देखने को मिलता है सेंसेक्स की तरफ से। बात करें अगर निफ्टी फिफ्टी की, किस तरीके से इसमें हमें मूवमेंट देखने को मिलता है, तो लास्ट दिन की अगर बात करें तो इसमें हमें डाउन साइड मूवमेंट देखने को मिला था एक सौ उनतालीस पॉइंट का, जो कि पॉइंट सेवन नाइन परसेंट है निफ्टी फिफ्टी का। यहाँ पे आप देखोगे जो ओपनिंग है वहीं पे ऑलमोस्ट क्लोजिंग आपको देखने को मिल रही है। अगर हम इसे डे पार्ट डे पैटर्न में अगर देखें तो आप देखोगे कि यहाँ पे डोजी कैंडल इस तरीके से बन चुकी है। इसका मतलब क्या होता है, कौन सी ये कैंडल होती है, तो देखिए इसे कहते हैं हम लॉन्ग लेज्ड डोजी। कौन सी? लॉन्ग लेज्ड डोजी। इसका मतलब क्या होता है कि जहाँ पे ओपन हुआ ये कैंडल वहीं पे ये क्लोज हो रही है। तो दोनों ही चीज़ें पास में ही आपको देखने को मिल रही हैं और ये आपको डे पैटर्न में देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे आप सब एक्सपेक्ट कर सकते हो कि या तो आपको अपसाइड मूवमेंट ज़्यादा देखने को मिल सकता है या फिर डाउन साइड मूवमेंट। अगर हम बात करें सपोर्ट लेवल की और रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पे आप देखोगे जो रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलता है निफ्टी फिफ्टी में, तो ये सत्रह हज़ार छः सौ पचहत्तर पे ये फिलहाल में फर्स्ट आपको देखने को मिलेगा रेजिस्टेंस। ये जो लेवल है आपको इस तक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, अच्छा यहाँ पे पैटर्न बना रहा है। दूसरा रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा सत्रह हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये पे। तो ये आपके दो रेजिस्टेंस देखने को मिलते हैं निफ्टी फिफ्टी में। अगर सपोर्ट लेवल की बात करें तो ये आपको देखने को मिलेगा सत्रह हज़ार पाँच सौ पंचानवे और चौरानवे रुपये पे। तो ये आपका यहाँ पे सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है। हालांकि आज के दिन अगर एक्सपेक्ट किया जाए तो इंडियन स्टॉक मार्केट में आपको थोड़ा सा यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिल सकती है। निफ्टी फिफ्टी जो है गैप डाउन में ओपन हो सकता है, क्योंकि ग्लोबल जो मार्केट है बहुत ज़्यादा मूव कर चुका है। क्रिप्टो मार्केट के बारे में अगर आपको पता हो तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाउन साइड मूवमेंट कर चुकी है, क्रिप्टोज बहुत ज़्यादा नीचे गिर चुकी हैं। हर एक क्रिप्टो को आप देखोगे 20 से 25 परसेंट तो डाउन साइड मूवमेंट कर ही चुकी है। जो मैसिव नंबर आपको देखने को मिलते हैं वो बिटकॉइन में आपको देखने को मिलेंगे। बिटकॉइन बहुत ज़्यादा नीचे जा चुका है और यर्न फाइनेंस के बारे में अगर आपने सुना हो तो ये भी बहुत ज़्यादा नीचे जा चुकी है। तो ये जो नंबर्स हैं आपको कहीं ना कहीं इंडियन स्टॉक मार्केट में हलचल करते हुए ज़रूर देखने को मिलेंगे। अगर बात करें निफ्टी बैंक की, अगर bank nifty की बात करें तो यहाँ पे किस तरीके से हमें लेवल्स देखने को मिलते हैं, तो देखिए ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी के दिन जब मार्केट क्लोज हुआ था तब इसमें आपको डाउन साइड देखने को मिला था दो सौ छिहत्तर पॉइंट का, यानी कि पॉइंट सेवन थ्री परसेंट का। आज के दिन ये आ, मार्केट आपको देखने को मिलेगा ऑलमोस्ट ग्रीन यहाँ पे पैटर्न बना चुका है, ग्रीन यहाँ पे कैंडल देखने को मिलेगी आपको लास्ट फिफ्टीन मिनट में। लेकिन जो रेजिस्टेंस है ये आपको देखने को मिलता है thirty seven thousand eight hundred and seven rupees पे। इसको आप अगर चाहें तो ओवरऑल कर सकते हैं आठ सौ दस रुपये तक। और जो आपको सपोर्ट लेवल देखने को मिलता है thirty seven thousand five hundred and ten rupees पे। तो इसके बीच में अगर आप चाहो तो अगर इसको ब्रेक करता है तो बहुत सा ज़्यादा आपको अपसाइड ट्रेंड देखने को मिलेगा, इसको ब्रेक करता है तो डाउन साइड ट्रेंड भी बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। हालांकि मैं बस यही कहूँगा कि जो आपको ये बीच में पैटर्न देखने को मिल रहा है इसमें आप थोड़ी देर इंतज़ार कीजिएगा, एक अच्छा पैटर्न बनने दीजिएगा, उसके बाद ट्रेड कीजिए, क्योंकि ये जो आप देख रहे हो ये अच्छा नहीं है, यहाँ पे वॉलेटिलिटी आपको ज़्यादा देखने को मिल सकती है। तो ये रही मार्केट किस तरीके से हमें देखने को मिलने वाली है। अगर बात करें यहाँ पे FII की डेटा की, तो देखिए FII बहुत ज़्यादा SELLING कर रहे हैं इंडियन स्टॉक मार्केट में। अगर ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी की बात करें तो FII ने जो SELLING की है तीन हज़ार एक सौ अड़तालीस पॉइंट पाँच आठ करोड़ रुपए की यहाँ पे SELLING की है FII ने। तो बहुत बड़ा नंबर ये हमें देखने को मिल रहा है FII की तरफ से। हो सकता है आज के दिन और भी ज़्यादा SELLING हमें देखने को मिले। वहीं पे अगर बात करें DII यानी कि जो इंस्टीट्यूशन है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन जैसे कि बैंक्स वगैरह, LIC, तो इनकी तरफ से हमें देखने को मिला दो सौ उनहत्तर करोड़ की यहाँ पे बाइंग देखने को मिली। इनकी तरफ से दो सौ उनहत्तर पॉइंट छत्तीस करोड़ की यहाँ पे बाइंग करते हैं डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर। यहाँ पे बात करें F&O की, तो यहाँ पे कुछ स्टॉक जो हैं आज के दिन बैन किए जाएंगे F&O सेगमेंट में, यानी कि फ्यूचर एंड ऑप्शन सेगमेंट में जो आज काम नहीं करेंगे वो हैं वेल है एक तो, फिर आपको एस्कॉर्ट देखने को मिलेगा दूसरा, इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस ये आपको यहाँ पे बैन होता हुआ देखने को मिलेगा, वोडाफोन आइडिया और नेल्को ये F&O में यहाँ पे आज के दिन आपको बैन देखने को मिल रहे हैं। तो ये रही सारी मार्केट के बारे में डिटेल, किस तरीके से आपको मार्केट देखने को मिल सकती है। तो ये आपको ज़रूर याद रखना है। अगर ज़्यादा गैप डाउन ओपनिंग होती है तो फिर आपको अच्छा ही होगा कि आप आज के दिन ट्रेडिंग ना करें, लेकिन एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमें आज के दिन थोड़ा सा डाउनसाइड मूवमेंट ही देखने को मिलेगा इंडियन स्टॉक मार्केट में। सो ये रही दोस्तों आज के मार्केट की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना, कमेंट करना अगर आपको कोई क्वेश्चन हो, और अगर आपको इसी तरीके की वीडियो पसंद आती है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस आपको टाइम पे मिल सकें।